हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। स्वागत हमारे YouTube channel Anil pharmacy knowledge में, जिसमें आपको मेडिकल से जुड़ी जानकारी सरल भाषा में दी जाती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं डेंगू बुखार के बारे में। तो दोस्तों, डेंगू बुखार क्या है और ये किसके कारण से फैलता है और इसके क्या-क्या symptoms हैं, इससे बचने के क्या-क्या उपाय हैं और इसका क्या ट्रीटमेंट है। तो दोस्तों, ये सब इस वीडियो में मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, आप लास्ट तक देखें इस वीडियो को। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए हुए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं डेंगू बुखार क्या है। तो दोस्तों, डेंगू बुखार एक वायरल संक्रमण है जो कि डेंगू वायरस के कारण होता है। दोस्तों, डेंगू वायरस एडीज मच्छर के काटने पर फैलता है और डेंगू बुखार को हड्डी तोड़ बुखार के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, क्योंकि इस बुखार के होने से लोगों को इतना अधिक दर्द होता है दोस्तों कि जैसे उनकी हड्डियां टूट गई हो। ठीक है दोस्तों, और अब बात करते हैं दोस्तों कि जब आपको डेंगू बुखार हो जाए तब आपको कौन-कौन से symptoms देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, पहला है symptoms आपका डेंगू वायरस से संक्रमित होने पर चार से सात दिनों के बाद लक्षण दिखना स्टार्ट होता है दोस्तों। दूसरा है आपका ब्लड प्रेशर का तेज़ी से गिरना और हृदय गति का कम होना। तीसरा है लक्षण आपका दोस्तों को आँखों का लाल होना और दर्द होना। और चौथा है आपका लक्षण दोस्तों के चेहरे पर गुलाबी दाने दिखना डेंगू बुखार का सूचक है। पांचवा लक्षण है भूख ना लगना, सिर दर्द होना, ठंड देकर बुखार आना। इन चीज़ों के साथ डेंगू बुखार की शुरुआत होती है दोस्तों। यह सभी लक्षण डेंगू बुखार के पहले चरण में दिखाई देता है दोस्तों। यह चार दिन तक पहला चरण चलता है दोस्तों। डेंगू बुखार के दूसरे चरण में दोस्तों बढ़ा हुआ शरीर का तापमान कम हो जाता है और पसीना आने लगता है और इस समय रोगी को बेहतर, बहुत बेहतर अच्छा महसूस होता है दोस्तों, लेकिन यह एक दिन से ज़्यादा नहीं चलता है दोस्तों। डेंगू के तीसरे चरण में शरीर का तापमान पहले से और अधिक बढ़ने लगता है और पूरे शरीर पर लाल दाने दिखने लगते हैं। और अब बात करते हैं दोस्तों कि डेंगू बुखार से कैसे बचें। तो दोस्तों, इस बीमारी से बचने का सबसे सरल तरीका है कि मच्छरों को घर से बाहर भगाना, क्योंकि मच्छरों के काटने से यह बीमारी फैलती है, इसलिए मच्छरों को भगाने वाले उत्पादों का उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा कपड़ों से खुद को ढक कर रखना चाहिए और मच्छरदानी का हमेशा ही इस्तेमाल करना चाहिए। अपने आसपास पानी नहीं जमा होने देना चाहिए और जिस बर्तन में आप पानी रखते हैं उस बर्तन को आप अच्छे से साफ़ रखना चाहिए और जहां आप रहते हो वहां साफ़ सफाई रखें। चाहे आप आप घर में रहते हो, चाहे आप ऑफिस में रहते हो, आप चाहे जहाँ भी रहें वहाँ पे आप साफ़ सफाई रखें, गंदगी बिल्कुल भी ना रखें। और आप ज़्यादा से ज़्यादा साफ़ पानी पिएं। और इसके अलावा अब बात करते हैं दोस्तों कि आप अगर आपको डेंगू हो जाए तो आप घर पर क्या-क्या इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों पहला है आपका डेंगू के बुखार से राहत पाने के लिए आप नारियल पानी खूब पिएं। दूसरा है तुलसी के तीन चार पत्ते को गर्म पानी में उबाल लें और फिर उसमें पीसी हुई काली मिर्च मिलाकर पिएं, तो इससे भी आपको अच्छा लगेगा और आपकी बुखार भी इससे कम होगी दोस्तों। तीसरा है आपका दोस्तों कि पानी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें। और चौथा है पानी से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि सॉरी पानी नहीं सॉरी ज़्यादा से ज़्यादा आप घर पर आराम करें और पौष्टिक आहार लें। और छठवां है तुरंत अगर आपको मतलब कि डेंगू बुखार हो जाए तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। तो यही रही आज की वीडियो दोस्तों। कैसी रही वीडियो? अगर अच्छी रही हो वीडियो तो हमारे वीडियो को लाइक करें दोस्तों और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।